Hello everyone, welcome to Gagan's virtual classroom. ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने क्लास 11th में एडमिशन लेनी है चंडीगढ़ के गवर्नमेंट स्कूल्स में फॉर द सेशन 2022-2023। तो एडमिशन स्टार्ट हो चुकी है, चंडीगढ़ एजुकेशन डिपार्टमेंट ने प्रोस्पेक्टस आउट कर दिया है। तो फर्स्ट अगस्त 2022 से लेकर नाइन्थ अगस्त तक एडमिशन की डेट्स हैं, तो ये आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा भी जो इम्पोर्टेंट डेट्स हमें ध्यान में रखनी है और क्या प्रोसेस है, ये हम इस वीडियो में इसके बारे में बात करेंगे। एंड कैसे आपको ऑनलाइन रजिस्टर करना है, ऑनलाइन पेमेंट करनी है। एंड बहुत से स्टूडेंट्स की queries भी आ रही हैं कि मैम हमारे इतने परसेंटेज है, इतने हम ये हम स्ट्रीम में एडमिशन लेना चाहते हैं स्कूल में, क्या हमें एडमिशन मिल जाएगी या नहीं। तो इन सारी ही queries को आंसर करने की कोशिश की है इस वीडियो में। एंड ये जो वेबसाइट है चंडीगढ़ एजुकेशन डिपार्टमेंट की, जो ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot C H T education dot G O V dot I N, ये चंडीगढ़ एजुकेशन डिपार्टमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर जाकर आप प्रोस्पेक्टस भी डाउनलोड कर सकते हैं एंड रजिस्टर भी आप ऑनलाइन इस वेबसाइट पर जाकर कर सकते हैं। तो फॉर्म फिल करना आपने इसी वेबसाइट पर जाकर सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चंडीगढ़ में 42 गवर्नमेंट सीनियर सेकेंडरी स्कूल्स हैं जिसके लिए एडमिशन का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। एप्लीकेशंस इनवाइट की गई हैं जो भी एडमिशन लेना चाहते हैं। तो सारा ही प्रोसेस ऑनलाइन होगा, तो सब ट्रांसपेरेंट होगा। कोई ऐसा नहीं है कि आप स्कूल में जाकर डायरेक्टली किसी से बात करके आप एडमिशन ले लेंगे। आपको सभी कुछ ऑनलाइन करना पड़ेगा, जैसे कि पहले से प्रैक्टिस चलती आ रही है। एंड मोड ऑफ पेमेंट भी ऑनलाइन ही होगा, फीस भी आप ऑनलाइन पे करेंगे। अब हम देखेंगे प्रोसेस क्या है, इसकी डेट्स क्या हैं, जो इंपॉर्टेंट डेट्स हमें ध्यान में रखनी है। तो availability of online application form first August से दोपहर के 12 बजे से लेकर नाइन्थ अगस्त 2022 शाम के 5 बजे तक ये टाइम है आपको Apply करने के लिए, जो एडमिशन के लिए आपने Apply करना है। तो बहुत ज़रूरी है कि आप इस डेट से पहले पहले अपने जो एडमिशन के लिए Apply करें, क्योंकि ये लास्ट डेट है। एंड जो आपने एडमिशन जब आप फिल करोगे फॉर्म, उसमें बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप मार्क्स बहुत ध्यान से फिल करें, प्रेफरेंसेस बहुत ध्यान से फिल करें। तो बहुत जल्दबाजी नहीं करनी है, एक दो दिन ले सकते हैं, लेकिन नाइन्थ से पहले फाइव पी एम से पहले आपने एडमिशन के लिए फॉर्म सबमिट कर देना है। तो last date of application submission ninth August है, five P M. Display of common merit list, तो जब आपने सबने अपनी एप्लीकेशन सबमिट कर दी, फिर डिपार्टमेंट ने एक कॉमन मेरिट लिस्ट डिस्प्ले करनी है, वो होगा ट्वेल्थ अगस्त इलेवन ए एम। तो इसमें मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी जिसमें लिखा होगा कि इस स्टूडेंट को इस स्ट्रीम में स्कूल में एडमिशन मिली है, सीट अलॉट हुई है।
फिर अगर आपको उसमें कुछ ऑब्जेक्शन है या आपको लगता है कि आपके मार्क्स ज़्यादा थे लेकिन किसी कम वाले स्टूडेंट को मिल गई है गलती से, या आपके मार्क्स गलती से कुछ और लिखे गए हैं, या किसी भी तरह की आपको ऑब्जेक्शन लग रही है, कुछ मिस्टेक लग रही है, तो आप अपनी ऑब्जेक्शन सबमिट करवा सकते हैं इस ईमेल आईडी पर, admission X I U T at Gmail dot com. तो ये ईमेल आईडी है जहाँ पर आप अपनी ऑब्जेक्शंस सबमिट कर सकते हैं। डेट है ट्वेल्थ अगस्त से लेकर फोर्टीन अगस्त वन पी एम तक। तो जब आपने अपनी ऑब्जेक्शन सबमिट करवा दी और डिपार्टमेंट ने वो देखी आपकी ऑब्जेक्शन, उनको ठीक लगी कि वाकई में जेन्युइन मिस्टेक हुई है, तो करेक्शंस की जाएंगी। और उसके बाद डिस्प्ले ऑफ फाइनल लिस्ट, फिर फाइनल लिस्ट जारी की जाएगी allotment of schools and stream, जिसमें आपको अलॉट किया जाएगा कौन से स्कूल में एडमिशन हुई है, कौन सी स्ट्रीम में। तो ये होगा नाइनटीन्थ अगस्त ट्वेल्व नून तक, तो आफ्टरनून तक ये लिस्ट डिस्प्ले कर दी जाएगी। Then online deposit of fee, आपको फिर नाइनटीन्थ अगस्त वन पी एम से लेकर ट्वेंटी सेकेंड अगस्त रात के बारह बजे से पहले आपने ये फ़ी डिपॉजिट कर देनी है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको सीट मिलने के बाद आप ये फ़ी डिपॉजिट कर दें इस टाइम से पहले, नहीं तो आपकी सीट चली जाएगी एंड फिर नेक्स्ट काउंसलिंग में वो फिर से सीट वेकेंट शो होगी। तो ये इंपॉर्टेंट है कि आप सारा ही प्रोसेस कंप्लीट करें एडमिशन लेने के लिए। एंड उसके बाद आपकी commencement of classes, class eleventh की क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी ट्वेंटी थर्ड अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी टू से। तो फॉर्म फिल करने के लिए आपको पहले रजिस्टर करना है, उसके लिए आपको पहले अपना लॉगिन क्रिएट करना होगा और रजिस्ट्रेशन फ़ी जो कि वन फिफ्टी रुपीज़ है, ये आपको ऑनलाइन फ़ी पे करनी होगी। और ये आपने एक ही बार फ़ी पे करनी है वन फिफ्टी। सपोज़ करो काउंसलिंग वन में आपकी, आपको सीट नहीं मिलती है किसी वजह से, तो सेकंड काउंसलिंग में अगर टर्न आती है तो यही वाली फ़ी आपकी मानी जाएगी, आपको फिर से पेमेंट नहीं करनी होगी। तो ये वन टाइम रजिस्ट्रेशन फ़ी है रुपीज़ वन फिफ्टी। तो जब आपने फ़ी पे कर दी, आपको फिर से लॉगिन करना होगा, अपनी डिटेल्स फिल करनी होंगी, जैसे मार्क्स जो आपके टेंथ क्लास में आए हैं, प्रेफरेंसेस कि आपको कौन सी स्ट्रीम और कौन से स्कूल में एडमिशन चाहिए, और जो डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं वो अपलोड करने होंगे। और Aadhaar card is mandatory, Aadhaar card ज़रूरी है रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करने के लिए। और उसके बाद ये ध्यान रखें कि जब आपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल कर दिया तो प्रिंट आउट ज़रूर निकाल लें। ये आपको जब एडमिशन करनी होगी उस टाइम एडमिशन फॉर्म के साथ आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म का प्रिंट आउट भी चाहिए होगा, तो ये याद रखना कि आप इसका प्रिंट आउट ज़रूर निकाल लें। अब हम बात करेंगे इस क्वेरी की जो बहुत से स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं बार बार कि मैम अगर हमारे इतने परसेंटेज मार्क्स हैं और हम मेडिकल में एडमिशन लेना चाहते हैं या कॉमर्स स्ट्रीम में या इस स्कूल में एडमिशन लेना चाहते हैं तो क्या हमें मिल सकती है या नहीं। तो जैसे कि पहले भी आपको बताया कि जो सिलेक्शन प्रोसेस है ये प्योरली ऑन मेरिट बेसिस है, मतलब इसमें कोई एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं है। आपके क्लास टेंथ में जो मार्क्स आए हैं उसी के बेसिस पर ये एडमिशन हो रही है।
तो इसके अलावा देखा जाएगा कि आपकी स्ट्रीम प्रेफरेंस कौन सी है और कौन से स्कूल में आप लेना चाहते हैं एडमिशन, प्लस उस स्कूल में कितनी सीट्स हैं उस स्ट्रीम के लिए और आपकी वाली कैटेगरी के अंदर। तो मान लीजिए आप मेडिकल लेना चाहते हैं, आपके 80 परसेंट मार्क्स आए हैं एंड आप 32 सेक्टर के स्कूल में एडमिशन लेना चाहते हैं। तो 32 सेक्टर के स्कूल में सपोज़ कीजिए 50 सीट्स हैं मेडिकल के लिए और उसमें से आपकी अगर जनरल कैटेगरी है तो 32 सेक्टर के अगर स्कूल में सपोज़ करिए 35 सीट्स हैं जनरल कैटेगरी में। तो देखा जाएगा कि कितने स्टूडेंट्स और हैं जो मेडिकल लेना चाहते हैं और उनकी प्रेफरेंस भी 32 सेक्टर का स्कूल ही है और उनकी परसेंटेज, और वो भी जनरल कैटेगरी के हैं और उनकी परसेंटेज आपसे ज़्यादा है या कम है। तो सपोज़ करिए अगर 35 स्टूडेंट्स आपसे ज़्यादा परसेंटेज वाले हैं तो उनको एडमिशन पहले मिलेगी। अगर उनकी प्रेफरेंस जैसे आपने नंबर वाइज फिल किया होगा फर्स्ट प्रेफरेंस सेकंड प्रेफरेंस, तो अगर उनकी प्रेफरेंस भी उसी नंबर पे हुई और उनकी परसेंटेज आपसे ज़्यादा हुई तो उनको मिल जाएगी। बट मान लीजिए थर्टी टू या थर्टी फोर स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनकी परसेंटेज आपसे ज़्यादा है और बाकियों की कम है, तो आपको एडमिशन उसमें मिल जाएगी आपके प्रेफरेंस वाले स्कूल में और प्रेफरेंस वाली आपकी स्ट्रीम में। तो इस तरीके से आपको एडमिशन होगी। तो इसीलिए हम पहले नहीं बता सकते हैं कि आपको श्योर शॉर्ट एडमिशन मिल सकती है कि नहीं। तो जब सभी स्टूडेंट्स अपने फॉर्म फिल कर लेंगे, अपनी प्रेफरेंसेस फिल करेंगे, अपनी स्कूल्स फिल करेंगे, उसके बाद जब लिस्ट तैयार होकर आती है फिर आइडिया हमें एग्जैक्ट लग पाता है। लेकिन फिर भी आपने आइडिया लेना है तो इसके लिए चंडीगढ़ एजुकेशन डिपार्टमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पर ये जहाँ पर आप क्लिक करते हैं एडमिशन के लिए तो सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ पर है, जहाँ पर ये वाली लिस्ट भी आपको मिल जाएगी, कट ऑफ परसेंटेज लिस्ट। ये लिस्ट होती और ये दो तरह की लिस्ट है, एक जनरल कैटेगरी के लिए है और एक रिजर्व्ड कैटेगरी के लिए। इस लिस्ट में आपको ये पता लग जाएगा कि लास्ट ईयर कौन से स्कूल में किस स्ट्रीम में वो आ, कितनी परसेंटेज वाले बच्चे को एडमिशन मिल गई थी, कि लास्ट स्टूडेंट जो था उसकी कितनी परसेंटेज थी जिसको उस स्कूल में और उस पर्टिकुलर स्ट्रीम में एडमिशन मिली थी। तो काफ़ी हद तक आपको आइडिया हो जाएगा कि आपके चांसेस कितने हैं पर्टिकुलर स्कूल में उस स्ट्रीम में एडमिशन मिलने के। बट अगेन जैसे आपको बताया कि 100 परसेंट हम गारंटी से पहले नहीं बता सकते हैं जब तक फर्स्ट जो है लिस्ट आउट नहीं हो जाती। तो चलिए देखते हैं कि अब हमने ऑनलाइन जाकर कैसे Register करना है। तो सबसे पहले देखिए हमने गूगल पर जाकर टाइप किया W W W dot C H D education dot G O V dot I N. तो यहाँ पर क्लिक किया, ऑफिशियल वेबसाइट हमारे सामने आ गई है चंडीगढ़ एजुकेशन डिपार्टमेंट की।
तो यहाँ पर देखिए, ये चंडीगढ़ एजुकेशन डिपार्टमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है। तो यहाँ पर because ये लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है जो प्रोस्पेक्टस आउट हुआ है, जो एडमिशन के लिए जो प्रोसेस स्टार्ट है, ये लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है, इसीलिए ये आपको डेली सर्कुलर्स में टॉप पर ही मिल जाएगी। ये देखिए, तो आपके पास दो आपको सर्कुलर्स दिखाई दे रहे होंगे। एक है prospectus for admission to class eleventh in government senior secondary schools of UT Chandigarh for the year 2022-2023, upload on website 1 August 2022। ये प्रोस्पेक्टस है। अब यहाँ पर है ऑनलाइन लिंक, जो आपको सेकंड सर्कुलर सबसे टॉप पर दिखाई दे रहा है, ये ऑनलाइन लिंक है for admission to class eleventh. अब हम इस पर क्लिक करेंगे। तो जब हमने क्लिक किया तो हमें इस पेज पर लेकर गए, जहाँ पर अगेन ये देखिए ऑनलाइन लिंक फॉर एडमिशन। अब अगेन क्लिक here, तो यहाँ पर हम फिर से क्लिक करेंगे। तो ये देखिए हमें नेक्स्ट पेज पर लेके जाने के लिए ये मैसेज आया है, हम ओके टाइप कर देंगे, सॉरी ओके प्रेस करेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं। तो आपके सामने ऐसा पेज खुल जाएगा जहाँ पर आपने Register करना है। तो ये नोटिस है, नोटिस अभी हमने बात की, इसमें डेट मेंशन्ड है कि आप एडमिशन कर सकते हैं। अब स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन, तो आप इस पर क्लिक करेंगे Register करने के लिए। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट न्यू अकाउंट क्रिएशन, तो आप सबसे पहले अपना न्यू अकाउंट क्रिएट करेंगे। तो जहाँ पर भी ये रेड कलर का आपको मार्क दिखाई दे रहा है, ये मतलब इन्फॉर्मेशन फिल करनी कंपलसरी है। तो आपने मोबाइल नंबर ज़रूर देना है, इसके बिना आपको Register नहीं कर पाओगे। एक आपको ईमेल आईडी चाहिए। नेक्स्ट आपको नेम ऑफ द स्टूडेंट, अपना नाम फिल करना है। तो ये ध्यान रखें कि आप नाम बिल्कुल ध्यान से फिल करें हैं, वही नेम और वही स्पेलिंग्स रखें जो आपने टेंथ क्लास के आपके डीएमसी, आपकी जो मार्कशीट पर जो स्पेलिंग्स है। देन डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी इस फॉर्मेट में D D M M Y Y Y Y. तो इस फॉर्मेट में पहले डेट, फिर मंथ, फिर ईयर फिल करेंगे तो आपकी डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी। फिर रोल नंबर जो आपके टेंथ क्लास में आपका रोल नंबर था। फिर आप कोई पासवर्ड कुछ भी रख सकते हैं और इसी पासवर्ड को आप री एंटर करेंगे, मतलब फिर से एंटर करेंगे सेम पासवर्ड जो आपने ऊपर फिल किया था। फिर एक सिक्योरिटी क्वेश्चन, आप इसमें से कोई भी सिक्योरिटी क्वेश्चन ले सकते हैं।
जैसे कि अगर आप कोई फेवरेट टीम रखना चाहें या आपकी फेवरेट मूवी कौन सी है, कोई भी इनमें से क्वेश्चन सेलेक्ट करके उसका आंसर यहाँ फिल कर सकते हैं। तो इसका मतलब ये होता है कि बाई चांस कभी आगे जाकर आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो आपको आपसे सिक्योरिटी क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप उसका करेक्ट आंसर दे देते हैं तो आप अपना न्यू पासवर्ड बना सकते हैं। तो इसीलिए सिक्योरिटी क्वेश्चन जो भी फिल करे उसका आंसर आपने याद रखना है और फिर आपने क्रिएट न्यू अकाउंट पर क्लिक कर देना है। तो आपका न्यू अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। फिर आप जब ऑनलाइन पे करके रजिस्टर कर देंगे तो आप फिर स्टूडेंट लॉगिन पर जाकर अपने आप को लॉगिन कर सकते हैं। अब ये देखिए, जब आप रजिस्ट्रेशन आपकी हो गई स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पर जाकर, फिर आप स्टूडेंट लॉगिन पर जाएंगे। अब आपके सामने ये देखिए, ये वाला पेज खुलेगा जिसमें आपने अपना मोबाइल नंबर फिल करना है। अब सेम मोबाइल नंबर जिससे आपने रजिस्टर किया था, डेट ऑफ बर्थ, फिर रोल नंबर जो टेंथ क्लास में था, एंड then password जो आपने सेट किया था पासवर्ड, एंड फिर आप ये सिक्योरिटी कोड एंटर करेंगे जैसे आपको इमेज में दिखाई दे रहा है। यहाँ पर नंबर है नाइन सिक्स एट टू। तो आपको जो भी नंबर वहाँ पर दिखाई दे रहा होगा आपके स्क्रीन के आगे, वो आपने यहाँ पर फिल करना है एंड फिर आप लॉगिन कर देंगे। तो ये देखिए, ये जो ऑप्शन है फॉरगॉट पासवर्ड का, ये वही आपको जो बताया कि बाय चांस आप अपना पासवर्ड भूल जाते हैं तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो वो आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन पूछेंगे, तो आपने वो सिक्योरिटी क्वेश्चन आंसर करके आप अपना रीसेट कर सकते हैं पासवर्ड। ओके, तो इसके बाद हम देखेंगे एकेडमिक हेल्पलाइन नंबर। अगर आपको किसी भी तरह का कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, तो आपको ये नंबर दिए गए हैं जहां पर आप कॉल करके इनसे कुछ भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। तो ये नेम ऑफ द स्कूल, किस स्कूल के ये लेक्चरार हैं और उनका फ़ोन नंबर, डेजिग्नेशन क्या है, वो टीचर हैं, लेक्चरार हैं, तो ये सब आपको नंबर्स यहाँ पर मिले हैं जिसको आप जहाँ पर जाकर आप कोई भी इंफॉर्मेशन मांग सकते हैं। इसके अलावा आप ये देखिए, ये प्रोस्पेक्टस अवेलेबल है यहाँ पर, स्कूल कोड लिस्ट, कौन से स्कूल की, स्कूल को क्या कोड मिला है उसके हिसाब से आपने अपनी प्रेफरेंसेस फिल करनी होती हैं। ये देखिए स्कूल कोड सपोज करो वन ज़ीरो वन, ये स्कूल है government model senior secondary sector eight Chandigarh, और ये किस टाइप का स्कूल है, को एजुकेशन है या देखिए ओनली गर्ल्स है, ये सब इन्फॉर्मेशन आपको इस लिस्ट से मिल जाएगी। नेक्स्ट आपको स्कूल कोड के बाद stream code list, stream code list जब आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये लिस्ट आ गई। हर एक स्ट्रीम को अलग से कोड दिया है। फॉर एग्जांपल अगर आप साइंस लेना चाहते हैं, मेडिकल नॉन मेडिकल, तो वन फाइव वन, कॉमर्स है तो वन फाइव टू, तो ये वाली सारी स्ट्रीम की लिस्ट्स भी आपके सामने हैं। फॉर एग्जांपल ये देखिए इलेक्ट्रॉनिक टेक्नोलॉजी या इलेक्ट्रिकल टेक्नोलॉजी, इसका वन सेवन ज़ीरो है। Tourism, food nutrition and dietetics, इसका वन सिक्स सिक्स है।
तो ये सारी ही इन्फॉर्मेशन यहाँ पर है। इसके अलावा अगर आप स्कूल वाइज स्ट्रीम जानना चाहते हैं कि कौन से स्कूल में कौन सी स्ट्रीम अवेलेबल है तो वो भी आपको पता लग जाएगा। तो यहाँ पे देखिए स्कूल फॉर एग्जांपल सेक्टर एट के स्कूल में ये जो है देखिए one two three four five six, तो सिक्स कोर्सेज यहाँ पर सिक्स स्ट्रीम्स अवेलेबल हैं। Science, medical, non medical, commerce, humanities, beauty and wellness, yoga, fashion studies, textile design and हाँ टेक्सटाइल डिज़ाइन। यहाँ तक आपको कोर्सेज स्ट्रीम्स इस स्कूल में अवेलेबल हैं। तो ऐसे ही आपको सारे स्कूल्स का पता लग जाएगा कि किस स्कूल में कौन सी स्ट्रीम अवेलेबल है। नेक्स्ट अगर हम देखते हैं तो आप यहाँ से भी क्लिक करके देख सकते हैं कि आप सपोज करो स्कूल आपने यहाँ से क्लिक किया सेक्टर 21 और आप कौन सी स्ट्रीम देखना चाहते, सॉरी, तो ये अब एकेडमिक हेल्पलाइन खुल गई है। ओके, अगर हम फिर से देखें स्कूल वाइज स्ट्रीम, तो यहाँ पर देखिए आपने कोई भी आप स्कूल टाइप करेंगे, सपोज करो G M triple S twenty one, इसके बाद हमने देखा इसमें स्ट्रीम हम कर सकते हैं, या तो जैसे 21 के सेक्टर में ये आ गया कि फोर स्ट्रीम्स अवेलेबल हैं, या अगर हम स्ट्रीम देखना चाहते हैं कि ह्यूमैनिटीज़ हमें कौन-कौन से स्कूल में मिलेंगी, तो ये भी आपके सामने ये देखो लिस्ट आ जाएगी। सपोज करो हम स्कूल कुछ भी ना मेंशन करें तो सीधा स्ट्रीम फिल करें तो हमें पता लग जाएगी ह्यूमैनिटीज़ स्ट्रीम इन सभी स्कूल्स में अवेलेबल है। ओके, अब देखिए कट ऑफ परसेंटेज, अगर आपको आइडिया लेना है कि लास्ट टाइम कितने परसेंटेज वाले को एडमिशन मिली थी फर्स्ट काउंसलिंग में, तो ये देखिए जनरल स्टूडेंट्स की कैटेगरी है, लिस्ट है, और ये रिजर्व्ड कैटेगरी वालों की। तो सपोज करो हम जनरल की अगर देखें कट ऑफ परसेंटेज, तो हमने ये लिस्ट पर क्लिक किया, तो अगर हम देखें ये देखिए स्कूल अलॉटेड कि G M triple S sector eight में जो science, medical stream and non medical की जनरल कैटेगरी में 86% वाला लास्ट स्टूडेंट था जिसको एडमिशन मिली फर्स्ट काउंसलिंग में, तो ये कट ऑफ लिस्ट गई है। अगर हम ये देखें नीचे सपोज करो eighteen G M G G M triple S eighteen sector school, इनका ये जो स्ट्रीम देखिए short hand, office, procedure and practices, typography, computer application, इस स्ट्रीम में जो लास्ट स्टूडेंट जिसको एडमिशन मिली है उसकी परसेंटेज थी 47.6। तो ये फर्स्ट काउंसलिंग के कट ऑफ परसेंटेजेस हैं। तो यहाँ से जाकर आपको एडमिशन मिलेगी या नहीं, या कितने परसेंटेज वालों को एडमिशन मिल सकती है, आप इस बात का आइडिया लगा सकते हैं। बट अगेन ये भी कोई पक्का नहीं है कि इस बार भी उतनी ही कट ऑफ परसेंटेज रहे, बट काफ़ी हद तक आपको आइडिया लग सकता है।
और इसके अलावा पूरा प्रोसेस जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कैसे करनी है या फिर ऑनलाइन पेमेंट कैसे करनी है, ये सभी हमने एक और वीडियो में बनाकर बताया हुआ है। उसका लिंक नीचे कमेंट सेक्शन में प्लस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दिया जाएगा। तो वो वीडियो पुरानी है लेकिन प्रोसेस ऑलमोस्ट सेम रहता है, तो आप उस वीडियो को देखकर देख सकते हैं कि आप कैसे ऑनलाइन रजिस्टर कर सकते हैं एंड ऑनलाइन फ़ी पे कर सकते हैं। तो आप उस वीडियो में देख सकते हैं। एंड अगर कोई और डाउट है या कोई क्वेरी हो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। Thank you.